नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो Foxconn की भारत में ऑफिशियली वापसी हो चुकी है। आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे ये वाली जो खबर है आज सुबह सुबह ही सामने आई है। Foxconn to invest rupees sixteen hundred crore in Tamil Nadu for the electronic components manufacturing. ये अपने आप में काफ़ी बड़ी डेवलपमेंट इसलिए बन जाती है because इसी महीने के शुरुआती दिनों में हमने देखा था कि Foxconn और वेदांता का जो जॉइंट वेंचर का प्लान था, जिसके चलते वो साढ़े उन्नीस बिलियन डॉलर की सेमीकंडक्टर की फैक्ट्री लगाने वाले थे, उसमें से Foxconn ने अपने आप को एग्जिट करवा लिया था। लेकिन उसके कुछ ही दिनों के बाद Foxconn ने यह भी अनाउंस किया था कि वो भारत में आकर के चार से पांच सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन यूनिट्स को अनाउंस करने वाले हैं और ये एक तरीके से उसी दिशा में पहल है जो कि Foxconn के द्वारा ले ली गई है। बात करेंगे इसी डेवलपमेंट के बारे में, ऑल्सो चर्चा करेंगे कि इससे क्या फ़ायदा पर्टिकुलरली Tamil Nadu को और इन जनरल भारत को हो सकता है। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है Anirudh. यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स पाना चाहते हैं, तो ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, इसके माध्यम से आप लोग ऐसा कर सकते हैं। ऑल्सो दोस्तों बताना चाहूँगा कि कल यानी कि एक अगस्त से आपके लिए नया उड़ान बैच लाया जा रहा है, जिसमें कि आपको संपूर्ण upsc सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी घर बैठे-बैठे करवाई जाएगी, जिसमें कि प्रीलिम्स और मेंस का complete syllabus including GS and CSAT, उसके साथ में टेस्ट सीरीज, ये सभी ऑफरिंग्स अवेलेबल करवाई जा रही हैं, वो भी मात्र आठ हज़ार रुपये में। इस बैचेस में मेरे द्वारा आपके लिए ज्योग्राफी और साइंस एंड टेक के सब्जेक्ट्स को भी कवर करवाया जाएगा। तो यदि आपने एनरोल नहीं किया है, जल्दी जाइए एनरोल कर लीजिए। इसमें एनरोल करने का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और इसका जो एनरोल करते टाइम यदि आपको डिस्काउंट्स चाहिए तो आप लोग मेरा कूपन कोड ANIUPSC का इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑल्सो ये जो प्राइस है आज रात के बाद बढ़ने वाला है, तो अगर आप एनरोल नहीं किया है तो आज ही एनरोल कर लीजिए, because कल हो सकता है कि इसका प्राइस और भी ज़्यादा बढ़ जाए। ऑल राइट, सो जो खबर हमारे सामने आई है वो बेसिकली ये है कि Foxconn टेक्नोलॉजी ग्रुप, जो कि ताइवान की एक जानी मानी कंपनी है और एप्पल को एक बहुत बड़ा सप्लाई करने वाला भी कंपनी मानी जाती है, उन्होंने ये वाली कमिटमेंट करी है that they are going to invest sixteen hundred crore to set up a high end electronic component manufacturing unit in Tamil Nadu Kanchipuram district, जिसके चलते छह हज़ार लोगों को रोजगार मिलने वाला है। ये वाली कांचीपुरम डिस्ट्रिक्ट का आप लोकेशन यहाँ पे देख सकते हैं। दिस इज, ये अगर चेन्नई है Tamil Nadu के मैप में तो जस्ट इसके बगल में, इसके साउथ में आने वाली कांचीपुरम की ये वाली डिस्ट्रिक्ट है, जिसके अंदर ये वाली इन्वेस्टमेंट होने वाली है। ये कल ही मीटिंग कंक्लूड करी गई थी, जिसमें कि Foxconn की एक सब्सिडरी है जो कि Foxconn की सबसे बड़ी सब्सिडरी भी मानी जाती है, foxconn industrial internet. इस मीटिंग के बीच में, जिसमें कि एक तरफ आप देख सकते हैं Tamil Nadu के सीएम मिस्टर स्टालिन है और दूसरी तरफ जो Foxconn के चेयरमैन है Young Liu, इन दोनों के बीच में मीटिंग हुई थी और उसके बाद एक एलओआई यानी कि लेटर ऑफ इंटेंट को साइन किया गया था दोनों ही पक्षों के बीच में। ये वाली जो इन्वेस्टमेंट है ये एक ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट होने वाली है। ग्रीन फील्ड का मतलब कि ये नए सिरे से इसकी शुरुआत करी जाएगी।
As compare to green field दूसरे प्रोजेक्ट्स जो होते हैं वो ब्राउन फील्ड होते हैं, जिसमें कि एक बने बनाए प्रोजेक्ट में आप कुछ चीज़ ऐड कर रहे हैं, लेकिन ये from the beginning, from the scratch आपका ग्रीन फील्ड का इन्वेस्टमेंट होने वाला है। बताना चाहूँगा कि Foxconn की ऑलरेडी एक एग्जिस्टिंग फैसिलिटी है जो कि Tamil Nadu में एस्टैब्लिश करी हुई है, जो कि श्री पेरुम्बुदूर में एस्टैब्लिश करी हुई है, जो कि चेन्नई से बहुत ही नज़दीक है। लेकिन वो वाली जो फैसिलिटी है वहाँ पर Foxconn के द्वारा आईफोन्स की मैन्युफैक्चरिंग करी जाती है। आईफोन 13 और आईफोन 14 जैसी डिवाइसेस की मैन्युफैक्चरिंग उस, अ, अ, फैक्ट्री में करी जा रही है। लेकिन जो ये नई फैक्ट्री आने वाली है ये उससे हटके, उससे अलग एक सेपरेट यूनिट बनाया जाएगा, सो that वहाँ पर अलग से Electronics components की मैन्युफैक्चरिंग हो सके। नाउ इसमें Tamil Nadu को क्या फ़ायदा है? ऑब्वियसली बात है कि Tamil Nadu को फ़ायदा इसमें यह है कि Tamil Nadu कल को बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक्स का एक्सपोर्ट कर पाएगा। ऑलरेडी हम लोग इस साल देख चुके हैं कि जो लेटेस्ट डेटा सामने आया था, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स ने ही रिलीज़ किया था, जस्ट पिछले महीने में ये डेटा सामने आया था, Tamil Nadu फिलहाल इंडिया का सबसे बड़ा राज्य बन चुका है, सबसे ज़्यादा Electronic Exports करने वाला राज्य बन चुका है, जिसका जो नंबर है ये टच कर चुका है to 5.37 billion dollars in the past financial year F Y 2022-2023। और ये Tamil Nadu के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट थी, बिकॉज इसके पहले जो टॉप में थे वो दूसरे स्टेट्स थे और Tamil Nadu नंबर 4 पे था। सडनली नंबर 4 से नंबर 1 पे Tamil Nadu आया था, thanks to all these investments जो कि Tamil Nadu में देखने को मिल रही थी। ऑब्वियसली बात है कि अगर Tamil Nadu के एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं पूरे भारत के भी जो एक्सपोर्ट्स हैं वो बढ़ रहे हैं। सो इंडिया में भी जो Electronic Exports हैं उनको काफ़ी बड़ा बूस्ट मिला है because of this. And in fact हमारे टॉप 5 आइटम्स में अब Electronic Exports का भी एक कैटेगरी हमें देखने को मिल जाता है। It has now become the fourth largest item of export जो कि भारत से हो रही है। Coming back to Tamil Nadu, so Tamil Nadu में केवल यही अच्छी खबर नहीं आ रही है, जस्ट आज से 3 दिन पहले Tamil Nadu में एक और शानदार खबर आई थी कि पेगाट्रॉन, जो कि अगेन एप्पल के लिए आईफोन्स को manufacture करता है, ये भी ताइवान बेस्ड कंपनी है, इन्होंने भी अनाउंस किया था कि ये Tamil Nadu में उनका जो प्लांट लगा हुआ है चेन्नई के पास में, उसको और ज़्यादा एक्सपैंड करने वाले हैं। आप देख पाएंगे Pegatron mulls expansion of Apple factory near Chennai, ये वाली खबर भी हमें 2-3 दिन पहले ही देखने को मिली है। So with this announcement Tamil Nadu की जो खासियतें हैं वो और बढ़ चुकी हैं, क्योंकि ऑलरेडी Tamil Nadu एक ऐसा प्रदेश था जिसमें कि अप्रॉक्सीमेटली 16 इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरर्स देखने को मिल जाते हैं। बड़ी-बड़ी companies Nokia, Samsung, Flex, Dell, Motorola, HP, Foxconn, ये बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं जो कि अब Tamil Nadu में आ रही हैं। ऑब्वियसली कहीं ना कहीं ये Tamil Nadu की इंडस्ट्रियल पॉलिसीज़ का भी प्रमाण है, क्योंकि कहा जाता है कि Tamil Nadu में जो लेबर को लेकर पॉलिसीज़ हैं, इंडस्ट्रियल क्लाइमेट है, पावर सप्लाई रिलायबल है, सप्लाई चेन रोबस्ट है, ये सब फैक्टर्स हैं जो कि Tamil Nadu के इस सक्सेस में काफ़ी बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं।
देखते हैं क्या होता है। ऑल्सो एक इंटरेस्टिंग खबर ये भी है कि जो इंडिया का सेमीकंडक्टर का जो कॉन्फ्रेंस है वो चल रहा है और जो भी उसमें नई डेवलपमेंट्स आएंगी, जो भी नई डील्स आएंगी, वो भी आपके सामने हम लोग वीडियो के माध्यम से लेकर आएंगे। जाने से पहले एक बार फिर से बताना चाहूँगा आपको कि ऑप्शनल्स भी शुरू कर दिए गए हैं। अगर आप लोग P S I R, geography, history, anthro जैसे ऑप्शनल्स में एनरोल करना चाहते हैं तो आप लोग कर सकते हैं। मात्र ऑप्शनल में एनरोल करते हैं तो 8000 में आपको देखने को मिलेगा, लेकिन अगर आप इसको जीएस के साथ कंबाइन करते हैं तो आपको ये पूरा का पूरा कोर्स 15000 में अवेलेबल करवा दिया जाएगा। इसमें भी जो एनरोल करने के लिंक्स हैं वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे। ऑल्सो आप हमारी पर्सपेक्टिव सीरीज को डेफिनेटली चेकआउट कीजिए, आपकी कई सारी upsc से जुड़ी हुई जो डाउट्स हैं वो यहाँ पे क्लियर हो सकती हैं। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.